आया क्योंकि आप बाई करके होल्ड किए थे, आपने स्टेक नहीं किया था। ये कमी ऐसे भी होती है जब आप, ये तो आप इंतजार में बेच दिए। दूसरी मैं बात बता रहा हूँ, ह्यूमन नेचर चेंज नहीं होता, ह्यूमन नेचर एक ही तरीके से काम करता है। और ह्यूमन नेचर ये है <clears throat> कि जब भी हमारा प्रॉफिट हमारी नज़रों के सामने दो से तीन गुना दिखता है, हमारा शरीर गर्म होने लगता है। तीन से चार गुना दिखता है, हमारा बीपी हाई लो होने लगता है। और पाँच से सात गुना देखते देखते हम उसको ऐसे ही निकालते हैं जैसे सुबह मलमूत्र निकालते हैं, यानी जिसके प्रेशर को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। वैसे ही क्रिप्टो करेंसी में हमारा प्रॉफिट हमारी नज़रों के सामने पाँच सात गुना दिखता है तो हम बर्दाश्त नहीं कर सकते और निकाल देते हैं और एक बहुत बड़े प्रॉफिट से वंचित रह जाते हैं। तो स्टेकिंग एक ऐसा माध्यम है जिसकी वजह से आपने कॉइन बाई कर लिया, स्टेक कर दिया, एक टाइम ड्यूरेशन के लिए स्टेक हो जाएगा और वहां से आपको दोनों लाभ मिलेगा। एक तो आपकी होल्डिंग बरकरार रहेगी, होल्ड इज गोल्ड बोलते हैं, और दूसरा 99% ट्रेडर जो लॉस करते हैं मनी ट्रेड करके, प्रॉफिट मनी अपनी लॉस करते हैं ट्रेडिंग करके प्रॉफिट के चक्कर में, वो काम आपको नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि स्टेकिंग करने से आपके MMIT की वैल्यू क्वांटिटी बढ़ती जाएगी और जब क्वांटिटी बढ़ती जाएगी तो जैसे ही परसेंटेज में वैल्यू ग्रो करेगा वैसे ही मल्टीपल ग्रोथ आपको मिल जाएगी। तो और यदि लॉस डाउन भी होता है तो क्वांटिटी ज़्यादा होने के कारण आपको एवरेज प्रॉफिट ज़्यादा होगा, लॉस कम होने का चांस होता है। MMIT की टोकोनॉमी क्या है? दस परसेंट सर्कुलेटिंग सप्लाई में है, दस percent stake reward and marketing के लिए है, दस तीस परसेंट बर्निंग के लिए है जो कि हंड्रेड मंथ की बर्निंग है, और फिफ्टी परसेंट ऑलरेडी स्टेक में है। तो तीस परसेंट जो बर्निंग है इसके लिए फिफ्टी टू सिक्सटी मंथ के लिए MMIT स्टेक के लिए है और फिफ्टी परसेंट स्टेकिंग के लिए है और बाकी का फिफ्टी परसेंट रिवार्ड है। तो ये जो कॉइन बर्निंग के लिए है, यही कॉइन का पहले स्टेक रिवार्ड है, फिर बाद में नेक्स्ट बाई एंड बर्निंग है। और आप समझ सकते हैं कि बाई एंड बर्निंग स्टेकिंग करने से प्राइस बढ़ रहा है, फिर बाई और बर्न होगा तो भी प्राइस बढ़ेगा, यानी दो दो कॉन्सेप्ट काम करेगा, स्टेकिंग, दूसरा बाई एंड बर्निंग, तीसरा इसका यूटिलिटी आ रहा है और चौथा इसकी मार्केटिंग चल रही है। ये चार रीजन से इसके प्राइस में बढ़ना है इसको और जिसमें आपको लाभ मिलना है। तो MMIT is the listed in कौन से एक्सचेंज पे? Coin B X I N R Indian exchange है, coin B X, La token, coin base, coin tiger, Biconomy, X T dot com और एम एक्स सी, ये सब सेंट्रलाइज एक्सचेंज है। बाकी डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में Binance, web three wallet, one inch, Kyber swap, OKX, pancake swap जैसे कि ट्रस्ट वॉलेट और मेटामास्क, आप वहाँ सब जगह से MMIT को बाई कर सकते हैं। आने वाले पंद्रह जनवरी को MMIT बाईबिट, बिटगेट, बिटगेट पे आ रहा है। तो ये हम लोग के लिए सबके लिए गुड न्यूज़ है कि बिटगेट आज के डेट में अंडर टेन एक्सचेंज आता है, यानी लेयर वन का एक्सचेंज है। और बिटगेट के ऊपर ये आने वाला पहला कम्युनिटी टोकन है जिसके पास ऑफलाइन कम्युनिटी है, ऐसा वो पहला टोकन है जो बिटगेट के ऊपर आ रहा है। ये भी अपने आप में एक इतिहास होगा। हम जिस तरफ जा रहे हैं उस तरफ कम्युनिटी बेसिस पे जिन्होंने ऑफलाइन कम्युनिटी बनाया वो लोग वहाँ तक नहीं जा पाए। तो welcome to the world biggest staking platform, decentralise staking platform में आपका स्वागत है। क्या है, थोड़ा सा और परिचय करके आगे बढ़ते हैं। M I T the first fruit meme token, दुनिया या दुनिया का यह पहला फ्रूट मीम टोकन है with a live ecosystem. It has experience and अट्ठासी सौ परसेंट सर्ज इन पास्ट। कुछ पिछले कुछ समय में इसने अट्ठासी सौ परसेंट का रिटर्न दिया। Participated in five world class crypto event and percent जितना एम आई टी आपने लॉक कर दिया है, लॉक कितने दिन के लिए करना, लॉक करना था तीन सौ मिनिमम, मैक्सिमम चौदह सौ दिन के लिए। तो आपने जितना भी एम आई टी लॉक कर दिया वो एम आई टी का पॉइंट वन फाइव परसेंट आपको डेली डी पी आर आ रहा है। इसमें जितने परसेंट एम आई टी ग्रो करेगा उतना परसेंट आपका वैल्यू ग्रो हो जाएगा। तो अभी mmit ने पिछले जब से ये स्टार्ट हुआ है अक्टूबर से, तब से टेन टाइम ग्रो किया। तो टेन टाइम ग्रो करने की वजह से पॉइंट वन फाइव जो वैल्यू आ रही थी वो वैल्यू आज के डेट में वन पॉइंट फाइव हो चुकी है, यानी कि मंथ का फोर पॉइंट फाइव परसेंट के लिए जो लोग एंट्री किए थे आज उनको फोर्टी फाइव परसेंट मंथ का जा रहा है और ये मात्र ढाई महीने के अंदर हो पाया है। तो ये कब तक जाएगा? ये लगातार चौदह सौ दिन तक जाएगा और मिनिमम तीन सौ दिन तक, यानी कि अगर वो चाहेंगे तो तीन सौ दिन बाद अनस्टेक कर पाएंगे, वरना वो चौदह सौ दिन तक लगातार लाभ लेते रहेंगे। अक्टूबर के बाद फिर आता है नवंबर मंथ, और नवंबर मंथ में पंद्रह नवंबर से पंद्रह दिसंबर का पीरियड था। पॉइंट इस टाइम पे जिन लोगों ने स्टेक कर दिया था पॉइंट वन टू परसेंट उनको डेली mmit मिल रहा है, लेकिन वैल्यू आज के रेट में चूंकि mmit टेन टाइम बढ़ चुका है तो एक दशमलव दो परसेंट आ रहा है वैल्यू। और ये इनके पास तीन सौ दिन मिनिमम से लेके मैक्सिमम सत्रह सौ पचास दिन तक आने वाला है लगातार। दिसंबर मंथ जो पीरियड चल रहा है, जो समय चल रहा है, वो चल रहा है पंद्रह दिसंबर से पंद्रह जनवरी, और पॉइंट वन वन परसेंट यानी कि डेली का एक दशमलव एक परसेंट, मंथ का तीन दशमलव तीन परसेंट एम आई टी आएगा और साल का आपको यहाँ पर एम आई टी आएगा उनतालीस दशमलव छः परसेंट। और ये यहाँ पर भी जिन लोगों ने दो चार पाँच महीने, दो चार पाँच दिन पहले, दस दिन पहले, पंद्रह तारीख से आज पंद्रह दिन हो गया, पंद्रह दिन पहले जिन लोगों ने स्टेक कर दिया, आज उनका mmit उनको पॉइंट वन वन मिल रहा है, लेकिन वैल्यू वहां से तीन चार पाँच छः गुना हो चुका है, यानी कि आज वो point five point six percent daily का डी पी आर पा रहे हैं। और स्टेक ड्यूरेशन मिनिमम तीन सौ से चौ उन्नीस सौ दस दिन, उन्नीस सौ दस दिन लगातार पाएंगे। ये टोटल सप्लाई का चार परसेंट यहाँ पर होना है। और नेक्स्ट जब नेक्स्ट आता है पंद्रह जनवरी से पंद्रह लास्ट आखिरी नेक्स्ट फॉर एवर, तो पंद्रह जनवरी के बाद से टोटल सप्लाई का पंद्रह परसेंट, और अभी टोटल सप्लाई का लगभग ढाई परसेंट हो पाया है, टोटल सप्लाई का साढ़े बारह बचा है और ये होना है। और पॉइंट वन परसेंट ये लॉन्चिंग ऑफर है, ये प्री लॉन्चिंग था, ये लॉन्चिंग ऑफर है पॉइंट वन परसेंट, यानी कि तीन परसेंट मंथ का, साल का छत्तीस परसेंट आपको मिलेगा MMIT। और ये लगातार मिलेगा सर आपको मिनिमम तीन सौ मैक्सिमम इक्कीस सौ दिन। जितना भी वैल्यू अप एंड डाउन करेगा उतना ही यहाँ पर आपका प्राइस जितना अप एंड डाउन करेगा उतना वैल्यू अप एंड डाउन करेगा। अब बात आती है लेबल इनकम की, तो लेबल इनकम की पर जब बात आई तो यहाँ पर एक बात और याद आ जाती है कि हम हमारा जो मकसद है वो है crypto करेंसी बनाने का। तो crypto करेंसी बनाने का क्यों मकसद है? क्योंकि crypto करेंसी खरीद के रख के आप ज़्यादा समय तक वेट नहीं कर सकते, ज़्यादा प्रॉफिट बना नहीं सकते। तो यदि आपने crypto करेंसी बना दिया तो जितना आपने वैल्यू लगाया था, जितना आपने खरीदा था, उससे ज़्यादा आपके पास crypto आ गया। तो जैसे ही crypto का थोड़ा सा प्राइस ग्रो करेगा तो आपको मल्टीपल रिटर्न मिलेगा। और प्राइस अगर लॉस भी होता है, डाउन भी जाता है, तो आप नुकसान से बच जाएंगे क्योंकि आपके पास क्वांटिटी बढ़ चुकी है। तो सेम लेवल इनकम करके भी आप crypto MMIT बना सकते हैं। पहले लेवल पे दस, दूसरे पे पाँच, तीसरे पे चार, चौथे पे दो और पांचवें और छठवें पे एक एक, सात से लेके दस तक पॉइंट फाइव परसेंट, यानी कि टोटल दस लेवल में इक्कीस परसेंट लेवल इनकम है। यहाँ से भी कॉइन MMIT बना सकते हैं। तो एक स्लोगन है कि आप MMIT बनाइए, MMIT आपको बना देगा। और ऐसा जो पीछे देखा गया है उसके आधार पे, जो पीछे हो रहा है उसके आधार पे बहुत ही अच्छा।